नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी चमत्कारी औषधि को बनाकर दिखाऊंगा दोस्तों, जिसका यदि आप तीन बार सेवन कर लेंगे, यानी सिर्फ इसका सेवन तीन बार कर लेंगे, तब आपको चमत्कारी रिजल्ट दिखाई देगा। दोस्तों, अगर मैं ये कहूं कि लाखों रोगों की सिर्फ एक दवा है ये, तो वो गलत नहीं होगा, क्योंकि बहुत सारी बीमारियों का इलाज है और आपके पूरे शरीर को बिल्कुल निरोगी बनाने का काम करता है। और दोस्तों, हम जिस चीज की बात कर रहे हैं वो भी आपको आपके आसपास ही मिल जाएगा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं अमरूद की। दोस्तों, अमरूद एक ऐसा फल है जो खाने में स्वादिष्ट होने के साथ-साथ सेहत के लिए भी बहुत अधिक गुणकारी है, क्योंकि इसमें कैलोरी कम और फाइबर अधिक होता है और कोलेस्ट्रॉल ना के बराबर होता है। इस वजह से ये वजन कम करने में बहुत अधिक मददगार है। डायबिटीज के रोगियों के लिए तो यह एक कारगर दवा की तरह काम करता है, क्योंकि इसमें शुगर कम होता है, जिससे कि डायबिटीज के मरीज इसका सेवन कर सकते हैं और बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन से बचने का काम भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, पहले आपको बताते हैं कि अमरूद खाने के क्या-क्या फायदे होते हैं, उसके बाद आपको बताएंगे कि आपने अमरूद का सेवन करना कैसे है। दोस्तों, सिंपल तरीके से नहीं, मैं आपको एक गजब का तरीका बताऊंगा। दोस्तों, यदि आप अमरूद का हर रोज सेवन करेंगे, क्योंकि इसमें विटामिन सी अधिक मात्रा में पाया जाता है, तो इससे आपकी प्रतिरोधक क्षमता मजबूत होती है। दोस्तों, पेट संबंधी विकारों को दूर करने में भी अमरूद एक कारगर दवा की तरह काम करता है। इससे आपका पाचन मजबूत होगा और आप पेट के रोगों, कब्ज, गैस और acidity से बचे रहेंगे। दोस्तों, एंटी एजिंग की तरह भी अमरूद काम करता है, यानी ये आपके स्किन के डैमेज सेल्स की मरम्मत करके उन्हें हेल्दी बनाकर रखता है, जिससे आपका चेहरा हमेशा जवां बना रहता है। दोस्तों, यदि आपको डायबिटीज है तो डायबिटीज को कंट्रोल करने के साथ साथ ये उसके कॉम्प्लिकेशन से भी आपको बचाने का काम करता है। कोलेस्ट्रॉल के लिए भी अच्छा है, बैड कोलेस्ट्रॉल को दूर करेगा और आपके शरीर में अच्छे कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को बढ़ाएगा, जिससे कि आप दिल की बीमारियों से बचे रहेंगे। heart attack और heart blockage जैसी समस्याओं का आपको कभी सामना नहीं करना पड़ेगा। और वैसे भी दोस्तों, दिल के लिए बहुत कारगर दवा की तरह काम करता है, क्योंकि इसमें पोटासियम और मैग्नीशियम मौजूद होता है, जो दिल और मांसपेशियों को दुरुस्त रखने में बहुत कारगर होता है। सर्दी जुकाम, दोस्तों अमरूद के नियमित सेवन से सर्दी जुकाम जैसी समस्याओं के होने का खतरा बहुत अधिक कम रहता है। दोस्तों, जिस विधि से मैं आपको इस अमरूद को खाना बताऊंगा, यदि आप उस विधि से अमरूद का सेवन करेंगे तो तीन बार में ही आपके चाहे खांसी कैसी भी हो, बलगम वाली खांसी हो, सूखी खांसी हो या काली खांसी हो, तीन बार में ही वो बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाएगी। इतना कारगर तरीका है। दोस्तों, अमरूद विटामिन ए और ई से भरपूर होता है, जिसकी वजह से ये आंखों, बालों और त्वचा को पोषण देता है। तो चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं कि आपने अमरूद का सेवन करना कैसे है, जिससे कि आपकी हेल्थ के लिए कारगर तरीके से काम करे। वैसे दोस्तों, जिनको भी पित्त से जुड़ा कोई भी रोग होता है वो अमरूद का सेवन कर सकते हैं। अमरूद के सेवन से उनका पित्त बैलेंस होता है, सही होता है। तो चलिए आपको बताते हैं कि अमरूद का सेवन आपने करना कैसे है। दोस्तों, आपने एक अमरूद लेना है, जैसे कि ये हमने ले लिया। अब आपने ऊपर से इस अमरूद को थोड़ा सा काट लेना है, जैसे कि हम ये काट रहे हैं, आप देख रहे हैं, आपने भी ऐसे ही काट लेना है। इसके थोड़े से यहाँ से बीज निकाल लेने हैं। अब आपने दोस्तों काला नमक लेना है और उंगली की सहायता से ये काला नमक इस अमरूद के अंदर लगा देना है, जैसे ये आप देखिए हम लगा रहे हैं। अब आपने दोस्तों अजवाइन लेनी है और अजवाइन इस अमरूद के अंदर जहां पर हमने बीज निकाले थे वहां पर आपने ये अजवाइन भर देनी है। दोस्तों अजवाइन के बहुत सारे फायदे होते हैं। पेट के रोगों के लिए एक वरदान की तरह है, मोटापे को कम करने का काम करती है। तो दोस्तों आपने इसमें अजवाइन को भर दिया। अब आप ऊपर से जो आपने ये अमरूद को काटा था उसको कैप को लगा दीजिए, सेम की सेम जैसे पहले था। अब दोस्तों इसको भूनने के दो तरीके हैं। आपने इस अमरूद को भूनना है, या तो आप इसको ऐसे ही भून लीजिए जैसे ये हम इसको ऐसे ही गैस पर रखकर भून रहे हैं, इससे ये काला हो जाएगा, अच्छी तरह से पक जाएगा। एक दूसरा तरीका ये है कि आप इसके चारों साइड इसको आटे से, आटे का लेप बनाकर उसे ढक दीजिए और फिर भून लीजिए। दोनों तरीके इसमें से आप किसी भी तरीके का प्रयोग कर सकते हैं। जैसे हम ये पहले तरीके से इसका प्रयोग करें। दोस्तों आपने क्या करना है, अमरूद को अच्छी तरह से भून लेना है और दोस्तों ये अमरूद भुन गया और ये आपका नुस्खा रेडी हो गया। अब दोस्तों आपने इस अमरूद को काट कर खा लेना है। आप इसके ऊपर शहद डालकर भी इसका सेवन कर सकते हैं, इससे आपका टेस्ट भी अच्छा होगा और ये आपके शरीर के लिए और भी अधिक फायदेमंद हो जाएगा। तो दोस्तों लाखों लोगों की सिर्फ एक दवा है ये, बहुत सारी बीमारियों को दूर कर देगा और आपको तीसरे ही दिन इसका असर दिखाई देगा। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी इस नुस्खे को आज ही अपने घर पर बनाएं और इस नुस्खे का प्रयोग करें और अपने शरीर को बहुत सारी बीमारियों से बचा दीजिए। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।